Hey everyone, welcome to my channel. तो जैसे कि आप सब जानते हैं, बिग बॉस ओटीटी खत्म होने के बाद से मनीषा का क्रेज काफी बढ़ गया था। Jo Ladka Kahega Manisha Sirf Meri Hai, ऐसा दीवाना बनेगा मेरा दूल्हा। मनीषा रानी की दिल की बात सुनकर जजेस जब हुए हैरान। आइए जानते हैं मनीषा रानी के बारे में। बिग बॉस ओटीटी 2 में बिहार की मनीषा रानी का देसी अंदाज और उनका चुलबुलापन लोगों को खूब पसंद आया, उन्हें खूब पसंद किया गया। सलमान खान के शो पर उन्होंने अपना ऐसा जलवा दिखाया कि वो रातों रात पॉपुलर हो गई। इन दिनों वो झलक दिखला जा 11 में अपने डांस से लोगों का दिल जीतती दिख रही हैं। कुछ दिन पहले मनीषा भारती सिंह और हर्ष लिम्बाचिया के पॉडकास्ट पर पहुंची थी मनीषा रानी। हर्ष ने उनसे पूछा कि मनीषा शादी कब करेंगी और आपको कैसा लड़का चाहिए। इस पर मनीषा कहती हैं कि हम आज भी पुराने जमाने वाले प्यार पर यकीन करते हैं, जैसे हीर रांझा और लैला मजनू टाइप। ऐसा लड़का चाहते हैं जो मेरे लिए जमाने से लड़ जाए, मुझे बाहों में लेकर कहे कि मनीषा सिर्फ मेरी है। आगे उन्होंने ये भी कहा कि प्यार तो हमारे बिहार के लोग करते हैं, वहाँ लड़के बाइक से पलट पलट कर देखते हैं, चोरी चोरी छिपके छिपके मिलते हैं। मनीषा कहती है कि उनका जो एक्स बॉयफ्रेंड था वो कहता था कि आज के जमाने में तुम्हें ऐसा लड़का नहीं मिलेगा, चाहे तो फिल्में भी देख लो। भारती कहती है कि मतलब लड़की एक फिल्मी है, इसके हस्बैंड भी फिल्मी होने चाहिए ना। जिस पर मनीषा रानी कहती हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है। मनीषा कहती है कि मुंबई में उन्हें अब तक ऐसा प्यार करने वाला लड़का नहीं मिला। कुछ समय पहले मनीषा रानी को टोनी कक्कड़ के साथ स्पॉट किया जाता था। इसके, इनके डेटिंग की अफवाहें भी उड़ी थी, पर दोनों ने ही एक दूसरे को अपना अच्छा दोस्त बताया और इस गलत फहमी को लोगों से दूर कर दिया। वेल दोस्तों, आपको कैसी लगती है मनीषा रानी, साथ ही आप उन्हें कितना पसंद करते हैं, झलक दिखला जा फॉलो कर रहे हैं या नहीं, comment बॉक्स में जरूर लिखिएगा। ऐसे ही और बेहतरीन अपडेट के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।